असलाम अलेकुम प्रेंट्स आज मैं अपने किछने में बनाने जारी हूँ कान्दा पोहा रेसिपी आप मेरे टिप्स और ट्रिक्स के साथ मुझे फॉलो करें इंशालला आपका पोहा भी ऐसा ही यमी बनेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दबाएं बैल आइकन जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती रहे ये मैंने लिया है 200 ग्राम पोहा और मैं इसको धोंगे इसको हलका सा पानी डालकर ड्रेन कर देना है हमें इससे टैब की नीचे धोना नहीं है अगर हम इसको जादा धोएंगे तो ये मैंशी मैंशी हो जाएगा बस इसको हलका सा पानी डालेंगे वसका पानी सारा ड्रेन कर देंगे अब मैं डाल रहे हूँ इसमें हाफ डिबल स्पून साल्ट पॉर्ट पीजिए च्पने में हाफ लेमन जूस जाए लेमन जूस जालने का पायदा यहां पर यह है कि यह जो हमने पहता हो धोया है यह बिल्कुल भी इस टिक की श्ठिकी नहीं होगा चिपकेगा नहीं यह बिल्कुल खिला-किला हो जाएगा और मैं इसको थोड़ा सा खोल रही हूं खिलने के लिए तक ये खिल जाए थोड़ा सा हलका लूज हो जाए आप देख सकते हैं ये हलका हलका खिला हुआ है चले पोहे को बनाना शुरू करते हैं मैं ले रही हो एक पेन इस पेन के बना नालूंगे इसमे और डालूंगी और इस और को भी हलका से गराम हुने देते हैं आखिल के गरम होते ही मैं डालाूंगी इसमें पीनिट्स और पीनिट्स कों कर लेंगे शेलो फ्राई शेलो फ्राइ करते हुए हमने को देने है गॉल्डन कलर हल्कीमी फ्लकी घुल्डन हो जाया हमारी पीनट्स हल्की हल्की चल्साइब बुने ने यदखे है आप गुल्डन कलर आगया इस में हमारी पीनट्स में अब मैं इनको निकालूंगे एक बावल में आप देख सकते हैं मैंने सभी पीनट्स अपनी बावल में निकाल ली है अब आकी बचे हुए ओयल में मैं डाल रहे हूँ हाफ टेबिल स्पून मस्टर्ड सीड्स और अपिंच ओफ हेंग अब इन दोनों को अच्छे से क्रैकल होने देंगे अच्छे से सौते कर लेंगे हम इनको भी हमारे मस्टर्ड सीड्स अच्छे से क्रैकल हो गए है मैं डाल रहे हूँ इसमें हाफ टेबिल स्पून जीरा हम इस जीरो को भी अच्छे से क्रैकल होने देंगे पिंकिश कलर आने देंगे तब तक हम इसको सौते करेंगे चला चला कर हमारा सीरा क्रैकल हो गया है मैं डाल रहे हैं इसमें ड्राइ करी पता अगर आपके यहां ग्रियंग करी पता है तो आप उसको भी डाल सकते हैं मेरे पास इस टाइम यही अविलेबल था पर इससे टेस्ट भी कोई फर्क नहीं प इसको भी अमच्य से साथे कर लेंगे अनियन के सौते होते ही मैं इसमें डालूंगी ग्रीन चिली इसको भी अमच्य से साथे कर लेंगे इनको अच्छे से सौते करने के बाद मैं डाल लिए 1-4 टी स्पून तरमरिक पाउडर हल्दी पाउडर अब हम इस हल्दी पाउडर को डाल कर अच्छे से भून लेंगे तकि इसमें जो कच्छपन होता है हल्दी में वह इसमें टेस्ट में नाए अच्छे से भून लेनी है हमें हल्दी अब मैं हल्दी की होती ही मैं डाल रही हूं इसमें पटैटो बॉयल डालू और हमारे ड्राइ ओप पीनट्स जो हमने फ्राई किये थे सबसे फर्स्ट इन सब को डालने के बाद last but not the least मैं डाल रही हूं इसमें मैं पोहा आप देख सकते हैं मैं इसमें पोह डाल रही हूं हमारा पोह कितना खेला खेला हो रहा है आप देख सकते हैं यह पिकाज ओफ लेमन है आप जब भी अपने पोहे को दोए हमेशा उसमें लेमन जरूर निचोड के डाले पोहे को डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स कर हमें इसको पूरा हंडिया की तरह इक जडिया की तरह ए विप फिल्प करना है और एंड कॉर भी शडिय को सब्त यह चोनुन है मैं फिर से इसको mix करूंगी, बस हमें इसको flip करना है and वस किरा देना है¡ flip или гिरा देना है את इसको everything we gotta don't bother with अगर हम चलाएंगे तो ये बिल्कुल mash हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितना प्यार Something color आ रा रहा है अब मैं डालने हुआ हाफ टेबल स्पून चाट मसाला अब चाट मसाले को डालने के बाद मैं फिरसे इसको मिक्स कर रही हूँ पर चला नहीं रही हूँ बस इसको फिलिप करना है और डाउन अब देख सकते हैं कितना प्यारा पूहा हमारा बन कर तयार हुआ है आप अपनी फैमली के लिए बनाएं मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना न भूले मेरे चैनल को मिलते हैं अगली किसी इंड्रेस्टिंग सी रेसिपी के साथ तब तक के लिए शब पखेर